आज के इस वीडियो में मैं आपको SSC CPO का फॉर्म Apply करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको इसमें आपको न्यू रजिस्टर करना होगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा न्यू रजिस्टर, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका ये इंटरफेस खुलेगा। इसमें नीचे जाना है, नीचे जाकर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपना आधार नंबर है तो देना है यस, नहीं देना है तो आप यहाँ नो कर दोगे, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर पर type of identification card, driving licence, PAN card, passport, voter ID, जो आपको आपके पास है वो आप फिल करोगे। मैं पैन कार्ड फिल कर रहा हूँ। इसमें आपको अपना पैन कार्ड सही से भर देना है। फिर उसके बाद थर्ड नंबर पर आपको अपना नाम लिखना है, जो आपका मैट्रिक सर्टिफिकेट में नाम होगा वही लिखना है, इंटर ग्रेजुएशन वाला नहीं, ठीक है। बात ध्यान रखना है, नाम में गलती नहीं करना। उसके बाद वेरीफाई कर लेना है, आपका अपना नाम वेरीफाई कर लेना है। फिर वो आप अपना नाम चेंज करने चाहते हो यस और नो, नो कर देना है। जेंडर में मेल फीमेल जो हो वेरीफाई जेंडर कर देना है। डेट ऑफ बर्थ आपको अपना सही भरना है, ठीक है। बहुत डेट ऑफ बर्थ इंपॉर्टेंट है, वो आगे जाकर एडिट नहीं होगा। डेट ऑफ बर्थ भर देने के बाद वेरीफाई भी कर लेना है, दो बार डेट ऑफ बर्थ भरना है, वेरीफाई। आप अपने फादर के नाम लिखना है, पापा का नाम, फिर वेरीफाई करना है फादर नेम। Then आठवां नंबर पर मदर नेम लिखना है। मदर नेम लिखने के बाद वेरीफाई भी करना है अपना मदर नेम, ठीक है, दो बार, दोनों बार लिखना है। उसके बाद आपको अपना मैट्रिकुलेशन टेंथ कहाँ से आप पास किए हो वो लिखना है। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से हो, कहीं से भी हो, आप अपना बोर्ड भरोगे। अगर आप बिहार बोर्ड से पास किए हो तो बिहार बोर्ड, सीबीएसई तो सीबीएसई। यहाँ रोल नंबर लिखना है, आपका मैट्रिक का रोल नंबर लिखना है, इंटर का नहीं, ठीक है। वेरीफाई कर लेना है। आपने कब मैट्रिक पास की ये लिखना है यहाँ पर, ठीक है। ध्यान रखना आप मैट्रिक किस साल पास किए हो वो आपको यहाँ पे उस साल को फिल कर देना है। फिर वेरीफाई कर देना है, वही साल भी वेरीफाई भी कर लेना है। Then highest qualification आपका क्या है, ग्रेजुएशन किए हो तो ग्रेजुएशन लिख देना है, क्योंकि इस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन जरूरी है। कैंडिडेट मोबाइल नंबर, आपको अपना मोबाइल नंबर इसमें लिखना है। उसके में ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ वेरीफाई करना है। तो ओटीपी जब तक नहीं आता है तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे ही ओटीपी आएगा तेरह नंबर पर, उसके नीचे ओटीपी लिखना है, फिर वैलिडेट कर देना है। वैलिडेट होने के बाद आपका ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा, ग्रीन हो जाने के बाद। फिर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है यहाँ पर। उसके बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी करना है। जैसे ही आपके ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा यहाँ पर आपको फिल करना है, फिर यहाँ पे वैलिडेट कर देना है। उसके बाद आपको ग्रीन हो जाएगा, फिर सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट के बाद सक्सेसफुल हो गया, ओके कर देना। ये आपका रहा रजिस्ट्रेशन आईडी, इसमें आपका एक रजिस्ट्रेशन कर चुके हो, इस आईडी से यहाँ आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पर आप अपना पासवर्ड जो आपको मिला है आपके मोबाइल पर और ईमेल आईडी पे पासवर्ड जाएगा, वो पासवर्ड से ही आपको फिर से लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद यहाँ कैप्चा लिख देना है, पासवर्ड लिख देना है जो आपके मोबाइल पे और आपके ईमेल आईडी पे पासवर्ड आया होगा। जैसे ही लॉगिन हो जाएगा आपको अपना पासवर्ड चेंज करना होगा, ओल्ड पासवर्ड डाल देना है, न्यू पासवर्ड ध्यान रखना है, एक स्मॉलर और एक lower case, smaller case, number और एट the और एक आपका कोई भी एक न्यूमेरिकल होना चाहिए, मतलब ऐसा कैरेक्टर आपको होना चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। ऐसा पासवर्ड बनाना है।
उसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन लिखना है। पहला क्वेश्चन लिखना है, सेलेक्ट आप कुछ भी कर सकते हो। मैं अपना करूँगा कि मैं कहाँ बॉर्न हुआ था, मैं सी टी पी एस में बॉर्न हुआ था, चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन पे, वहाँ लिख देना है। याद रखने के लिए जो जानते हो वो लिखना है। फेवरेट मूवी, गदर मूवी मेरा फेवरेट था तो मैंने गदर लिख दिया। उसके बाद आपको यहाँ सेव एंड नेक्स्ट क्लिक पे कर देना है। सक्सेस हो गया, ओके लिख देना है। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन आईडी फिर से लॉगिन करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और आप जो पासवर्ड नया बनाए हो वो आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना है, फिर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन के बाद आपको यहाँ पर कैटेगरी लिखना है एसटी। मैं एसटी नहीं हूँ, मैं जनरल हूँ, लेकिन मैं एसटी डाल रहा हूँ क्योंकि मुझे फ़ी पेमेंट से बचना है। अगर आप जनरल रहोगे तो आपको सौ रुपये का फ़ी लगने वाला है, ठीक है। सब्जेक्ट ऑफ भूटान, जो आप इंडियन हैं इंडियन कर सकते हो, जहाँ के भी रहने वाले हो, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर लिखना है विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क, आपका शरीर में कोई भी ऐसा मार्क है वो आप लिख देना है। जैसे मेरे गर्दन पे तिल है तो तिल मैं लिख दूंगा, ठीक है। अगर आप फिजिकल हैंडीकैप हो तो वहाँ पर यस करना है। एड्रेस आपको यहाँ भर देना है अपना सही सही, ठीक है। आप किस डिस्ट्रिक्ट से आते हो, किस स्टेट से आते हो, स्टेट भर देना है। उसके बाद आपको अपना स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट भरना है। यहाँ पर आपको पिन कोड डालना है अपना पोस्टल एड्रेस का। सेवेंथ नंबर में अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यस लिखना है, नहीं तो लो नो लिख देना है। अगर आप दिल्ली में रहते हो और आपका घर बिहार है तो आप कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस बिहार करोगे, सॉरी परमानेंट एड्रेस। फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट के बाद कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट के बाद ये ऑप्शन आएगा agree of above the condition. मैं एग्री करता हूँ, मैंने जो फॉर्म भरा है वो सही है। टिक मारकर आपको यहाँ पर डिक्लेयर में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका आ जाएगा फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो आप फॉर्म खुल जाएगा। आपको सीपीओ का फॉर्म भरना है। सब इंस्पेक्टर का वहाँ भरने के बाद ये पेज खुल जाएगा। इसमें आपका जो जो आपने फॉर्म फिलअप किया है वो आपको एक बार चेक कर लेना है कि आपने जो किया है वो सही है कि नहीं, क्योंकि अगर आप अभी अभी एडिट हो सकता है क्योंकि आपने पेमेंट नहीं किया है। पेमेंट करने के बाद आपको एडिट करने में नहीं हो पाएगा। यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है, सक्सेस हो जाएगा। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से भरना है आपका हायर क्वालिफिकेशन क्या है। फिर आपको डिटेल्स ऑफ एजु क्वालिफिकेशन, अगर B A, B com, B C A कुछ भी की हो, बी एस सी की हो, ये आपको लिख देना है, ठीक है। मैं बी कॉम लिख देता हूँ। फिर आप स्टेटस पास है कि अपीयरिंग है, पास लिख देना है। अगर पास हो तो कब पास किए ये भी लिख देना है। ईयर ऑफ पासिंग, आपने बी एस सी या बी कॉम कब किया है। उसके बाद किस स्टेट से आपका बोर्ड है, यूनिवर्सिटी कौन सा है वो बोर्ड लिख देना है। झारखंड से है और आपका कौन यूनिवर्सिटी से आपने अपना B com, B S C, B A, B A किया है वो आपको अपना बोर्ड लिख देना है। रोल नंबर आपको लिखना है, ठीक है। आपका ग्रेजुएशन का जो रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। फिर आपका कितना परसेंटेज आया वो आपको लिख देना है। फिर यहाँ सेव एंड नेक्स्ट कर देना है।
सक्सेस हो गया। उसके बाद आपको आगे बढ़ना है। इसमें आपको एक्स सर्विसमैन स्टेटस लिखना है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो यस, नहीं तो नो। अगर आप ईएसएम दिल्ली पुलिस से हो, स्पेशल कोटा आपके पास है दिल्ली पुलिस का, तो यस करना है तो नो करना है। अगर आप दिल्ली पुलिस में काम करते हो तो यस या नो करना है। अगर आप डिपार्टमेंट कैंडिडेट हो तो यस और नो, नहीं हो तो नो कर देना है। अगर आपको एज में छूट लेना है तो यस, नहीं तो नो करना है। या आप इसमें आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन अवेलेबल, अगर आप इसमें अपना इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो यस, नहीं तो नो कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपको आगे बढ़ जाना है। इसके बाद आपको ये सारा आएगा। इसमें आपको, आपको सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन चूज़ करना है, कहाँ कहाँ सेंटर में एग्ज़ाम देना है। पहला मैं आप ऐसे ही डाल दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से जो आपके डिस्ट्रिक्ट नज़दीक होगा वो आप सेंटर चूज़ करोगे। इसके बाद यहाँ पर जो लिखा हुआ है 27 नंबर पर, ये लिखा हुआ है कि अगर आप दिल्ली में, दिल्ली के ओबीसी कैटेगरी के आते हो तो यस करना है। भले आप सेंट्रल में नहीं हो, लेकिन अगर आप दिल्ली के ओबीसी हो और आप दिल्ली पुलिस में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पर यस करना है, नहीं तो नो करना है। 28 नंबर भी यही कहता है कि दिल्ली में अगर आप ओबीसी हो तो यस करना है, एनसीसी है तो यस, नहीं तो नो, ठीक है। बाकी सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाना है। इसमें आपको फ़ोटो अपलोड करना है, capture live photo. Live photo के लिए आपको अपना मोबाइल का फ्रंट कैमरा ओपन करना होगा। इसके बाद आपको अपना फ़ोटो को कैप्चर कर लेना है, ब्लर नहीं करना, लाइटिंग में करना है। ऐसा फ़ोटो आपको कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपको साइन सिग्नेचर भी अपलोड करना है। मोबाइल में आप सिग्नेचर 10 से 20 के बी के बीच में रख लेना है और आपको फ़ोटो अपलोड कर लेना है जेपीजी फॉर्मेट में। 10 से लेकर 20 के बी का फ़ोटो होना चाहिए। लाइव में कोई दिक्कत नहीं, लाइव फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको जब आप फ़ोटो अपलोड कर दोगे तो प्रीव्यू के लिए आएगा। आप अपना सारा चेक कर लेना है कि आपको कोई दिक्कत नहीं ना है, आपका कोई भी फॉर्म भरने में दिक्कत नहीं हुई है। कहीं भी गलती होगा तो एडिट हो जाएगा, नहीं तो बाद में एडिट नहीं होगा। प्रीव्यू में सारा चीज़ देख लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसमें लास्ट में सबमिट करना है। अगर आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत हो रही है तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको पर्सनली बता दूंगा, और व्हाट्सअप करना, मैं आपको सही से फॉर्म भरना सिखा दूंगा। इसमें आपको डिक्लेरेशन में एग्री लिख देना है, कैप्चा लिख देना है। कैप्चा लिखने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। ये आपका सक्सेसफुल फॉर्म अप्लाई हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर दिखेगा पेंडिंग या प्रीव्यू, प्रिंट एप्लीकेशन में प्रिंट कर लेना है। आपको अपना फॉर्म प्रिंट कर लेना है और फ्यूचर में दिक्कत ना बचने के लिए, दिक्कत से बचने के लिए फॉर्म को आपको अपना पास रख लेना है, इसको पीडीएफ को सेव करके। अगर कुछ गलती होगी तो आप मुझे बताना, मैं आपको एडिट कर कर बता दूंगा कि क्या गलती है। वैसे आपको कुछ गलती होगी तो आप मुझे comment, Telegram message, WhatsApp message सभी कर सकते हो। वीडियो कैसा रहा कमेंट करके बताना, और कुछ प्रॉब्लम हुई तो आप मुझसे ज़रूर कांटेक्ट करना। मैं चाहता हूँ कि आपको फॉर्म में कोई गलती ना हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।